tejashwi yadav दिल्ली में है। अब दिल्ली में क्यों? तो ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। इधर मुख्यमंत्री nitish kumar भी दिल्ली जा रहे हैं। अब nitish kumar दिल्ली में क्यों जा रहे हैं? तो nitish kumar दिल्ली में विपक्ष के तमाम नेताओं से मुलाकात करने जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि वहां पर जाकर lalu yadav से पहले nitish kumar की मुलाकात होगी। lalu yadav से मुलाकात होगी तब इस बातचीत जब चर्चा होगी कि आखिरकार 2024 के लोकसभा के चुनाव को लेकर क्या रणनीति बनेगी। lalu yadav वहां से विपक्ष के तमाम नेताओं से nitish kumar के मुलाकात का रास्ता साफ करेंगे और कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष से भी nitish kumar की बातचीत हो सकती है। अब nitish kumar जो काम कर रहे हैं, एक बात समझिए कि इससे nitish kumar को तो फायदा है ही कि राष्ट्रीय स्तर की राजनीति में उनका कद बढ़ रहा है, लेकिन इससे ज्यादा राहत तेजस्वी को मिल रही होगी। अब तेजस्वी को क्यों? तो तेजस्वी जानते हैं कि अगर 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सत्ता से बाहर हो जाती है, विपक्ष वहां पर एकजुट होकर चुनाव लड़ता है और सत्ता में आता है, तब tejashwi yadav के पीछे जो सीबीआई, जो ईडी पड़ी है, वो तमाम सीबीआई और ईडी का केस जो है वो खत्म हो सकता है या जांच रुक सकती है। अब आगे एक एक करके हम सब कुछ बताएंगे कि nitish kumar दिल्ली में lalu yadav से कौन सा मंत्र लेंगे। इसके बाद lalu yadav की अपनी एक अलग राजनीति रही है और उसी राजनीति के पकड़ के बदौलत lalu yadav nitish kumar को तमाम विपक्ष के बड़े नेताओं से मुलाकात करने के लिए रास्ता दिखाएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. सबसे पहले अगर nitish kumar के बारे में बातचीत करें तो nitish kumar दिल्ली में जा रहे हैं। दिल्ली में जाकर सबसे पहले कहा जा रहा है कि उनकी मुलाकात lalu yadav से होगी। अब lalu yadav से क्यों? तो lalu yadav भले ही सक्रिय राजनीति में नहीं हो, लेकिन इस बात को मानना होगा कि lalu yadav के कद के बराबर का नेता आज भी बिहार में नहीं है जिसकी पकड़ देश भर के नेताओं में इतनी तगड़ी हो। मतलब कि lalu yadav देश के कितने भी बड़े नेता से अगर एक बार फोन करके कहे कि हम किसी को भेज रहे हैं, आप उनसे मुलाकात कीजिए, तो lalu yadav की बात को कोई टालता नहीं है। और nitish kumar इसीलिए पहले lalu yadav के पास जाते हैं, lalu yadav से मंत्र लेते हैं। lalu yadav वहां से तमाम बड़े नेताओं से, चाहे कभी सोनिया गांधी से मिलवाना हो, राहुल गांधी से मुलाकात करानी हो, इन तमाम बड़े नेताओं से मुलाकात के लिए लालू प्रसाद यादव सारा का सारा रास्ता तैयार करते हैं। nitish kumar उस रास्ते पर जाते हैं, उन नेताओं से मुलाकात करते हैं और मुलाकात करने का एक ही मकसद होता है कि अब विपक्ष को एकजुट कर लिया जाए। और nitish kumar खुलकर कई दफा कह चुके हैं कि फैसला कांग्रेस पार्टी को लेना है, हमने फैसला कर लिया है। तमाम महागठबंधन के नेता कहते रहे कि जहां पर कांग्रेस पार्टी मजबूत है वहां पर हम सब साथ देंगे, लेकिन जहां पर क्षेत्रीय पार्टी मजबूत है वहां पर कांग्रेस पार्टी को पीछे हटकर पीछे से क्षेत्रीय पार्टियों को सपोर्ट करना होगा। फिलहाल एक तरफ tejashwi yadav दिल्ली में है तो tejashwi yadav अपने वकील के साथ ईडी के कार्यालय में है, वहां पर उनसे पूछताछ हो रही है। तमाम चीजों पर ईडी जो है एक एक कागजात देख रही है, tejashwi yadav के पास कहां से कितनी संपत्ति आई सबका ब्यौरा देख रही है। दूसरी तरफ उसी दिल्ली में nitish kumar tejashwi yadav के पिता यानी कि lalu yadav से गुरु मंत्र लेकर तमाम विपक्ष के नेताओं से मुलाकात करेंगे। वहां पर तमाम विपक्ष के नेताओं से मिलकर बताएंगे कि कैसे हम सबको मिलकर एकजुट रहकर काम करना है और कैसे हम सबको एकजुट रहते हुए 2024 के लोकसभा के चुनाव में एक साथ लड़कर भारतीय जनता पार्टी को हराना है। और अगर भाजपा चुनाव हारती है 2024 का, जिसकी उम्मीद अब तक लोग नहीं कह रहे क्योंकि विपक्ष की एकता अब तक सामने नहीं आ पाई है, तो इस लिहाज से कहा जा रहा है कि भाजपा हारेगी नहीं। लेकिन अगर भाजपा हारती है तो tejashwi yadav को भी पता है कि उनके तमाम मामले जो ईडी और सीबीआई के पास हैं वो मामले खत्म होंगे या वो मामले धीमे पड़ जाएंगे, उसमें जांच नहीं होगी। और इसी बात को लेकर कहा जा रहा है कि nitish kumar जितना उनके लिए जरूरी है कि वो विपक्ष को एकजुट करे, उससे ज्यादा जरूरी तेजस्वी के लिए है, क्योंकि तेजस्वी की तो पूरी राजनीति ही अभी बची हुई है, मतलब कि उनका राजनीतिक जीवन पूरा का पूरा आगे के लिए बचा हुआ है। बाकी अब दिल्ली में lalu yadav से गुरु मंत्र लेकर nitish kumar किन किन नेताओं से मुलाकात करते हैं, इसका सकारात्मक परिणाम क्या आता है, सब कुछ देखना बेहद महत्वपूर्ण होगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा, सारी की सारी जानकारी, सारा का सारा अपडेट हम आप तक Janta Junction के माध्यम से पहुंचाते रहेंगे। आप तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।